हम अपने video में कोई भी फॉर्म भरते समय जो प्रविष्टियाँ दर्ज करते हैं वो सारी प्रविष्टियाँ नकली होती हैं। उन प्रविष्टियों का किसी व्यक्ति विशेष से कोई संबंध नहीं है।
नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राकेश और आप देख रहे हैं गो टू ONLINE. अगर आपके पास इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक का अकाउंट है और आप इस बैंक अकाउंट पर नेट बैंकिंग activate करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको रजिस्ट्रेशन कैसे करना होगा, यही इस video में बताने वाला हूं। तो video शुरू करने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए तो video के नीचे आपको लाल रंग में सब्सक्राइब बटन दिख रहा होगा, उसको दबा करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही साथ बेल आइकन को ऑल पर सेलेक्ट कर लें ताकि ऐसी जानकारियाँ आपको भविष्य में मिलती रहें। तो इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक का नेट बैंकिंग activate करने के लिए मैं आपको ले चलता हूं अपने मोबाइल की स्क्रीन पर। मैं आ गया हूं अपने मोबाइल की स्क्रीन पर। आपको अपने मोबाइल में प्ले स्टोर ओपन कर लेना है। तो मैंने अपना प्ले स्टोर ओपन कर लिया है। प्ले स्टोर में आपको टाइप करना है I P P V, I P P V लिख करके आपको सर्च कर देना है। इसके बाद में सबसे ऊपर आपको ऐप नज़र आएगा I P P V mobile banking. आप इसको इंस्टॉल कर लीजिए। मैं पहले से इंस्टॉल किए हुए हूँ तो मैं इसको ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद में जो भी आपसे परमिशन मांगे सारी परमिशन को आप अलाउ कर दीजिए, जो भी परमिशन मांग रहा है। इसके बाद में आपको कुछ इस प्रकार का इंटरफेस नज़र आएगा। इसके बाद में आपको लॉग इन नाउ पर क्लिक करना है। लॉग इन नाउ पर क्लिक करने के बाद में यहाँ पर आपसे कुछ डिटेल कंफर्म करने के लिए बोल रहा है। तो यहाँ क्या-क्या डिटेल भरनी है, यहाँ पर आपको ippb का अकाउंट नंबर डालना है। यहाँ पर आपको कस्टमर आईडी डालनी है। कस्टमर आईडी आपको खाता खोलते समय दी गई होगी और यहाँ पर अपनी डेट ऑफ बर्थ डालनी है और यहाँ पर जो आपके ippb account में मोबाइल नंबर रजिस्टर है वो मोबाइल नंबर आपको दे देना है। तो मैं सारे कॉलम यहाँ जो है फिलअप कर लेता हूँ। तो मैंने सारे कॉलम भर दिए हैं और कॉलम भरने के बाद में आपको नीचे, अ, रजिस्टर का ऑप्शन मिल रहा है, आपको रजिस्टर पर क्लिक कर देना है। रजिस्टर पर क्लिक करते ही आपसे mpin बनाने के लिए पूछ रहा है। तो यहाँ पर आपको अपना mpin बना लेना है चार अंक का, और चार अंक आपको, आ, कुछ अलग टाइप से डालने हैं, सीरियल के हिसाब से नहीं डालने हैं, ऐसा नहीं डालना है एक दो तीन चार एक एक दो दो, यानी आपको स्ट्रॉन्ग पासवर्ड जो है यहाँ चूज करना है। तो जैसे मान के चलिए मैंने, आ, इसका पासवर्ड, आ, पैंतालीस, आ, पचपन ऐसे कुछ डाल देना है। तो यहाँ फिर से आपको वही पासवर्ड जो है दे देना है। तो मैं यहाँ पर दे देता हूँ और यहाँ से आपको सेट एम पर mpin पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद में आपके मोबाइल नंबर पर ओटीपी भेजा जाएगा और ओटीपी डाल करके सबमिट कर दीजिए। तो अभी ओटीपी आया नहीं है तो मैं यहाँ पर ओटीपी जो है डाल देता हूँ। हमारा ओटीपी आ गया अस्सी निन्यानवे छियासी, अस्सी निन्यानवे छियासी, और यहाँ से मैं सबमिट कर देता हूँ।
सबमिट करने के बाद में हमारा रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुल हो चुका है और फिर आपको लॉगिन पर क्लिक कर देना है। तो मैं यहाँ लॉगिन पर क्लिक कर देता हूँ। लॉगिन पर क्लिक करने के बाद में यहाँ आपको अपना mpin डालना है जो अभी मैंने क्रिएट किया था। तो मैं यहाँ पर अपना mpin डाल देता हूँ। mpin डालते ही आप जो है नेट बैंकिंग के लॉगिन में जो है आ, एंटर हो जाओगे और यहाँ पर आपको पूरा डैशबोर्ड दिखाई देगा। आप चाहे तो इसमें आ, कुछ भी आप कर सकते हो। मनी आपको सेंड करना है तो सेंड मनी पर क्लिक कर दीजिए। सेंड मनी पर क्लिक करने के बाद में यहाँ आप बेनिफिशियरी ऐड कर सकते हैं, फंड ट्रांसफ़र कर सकते हैं। फंड ट्रांसफ़र यहाँ आप दोनों तरीक़ा से कर सकते हैं, आप एन ई एफ टी भी कर सकते हैं और I am P S भी आप यहाँ से कर पाएंगे।
इस तरह आप इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक की नेट बैंकिंग यूज़ कर सकते हैं। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करके रखें ताकि ऐसी जानकारी आपको भविष्य में मिलती रहें। तो फिर मिलता हूं किसी नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।